नमस्कार दोस्तों, D5 channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं धर्मेंद्र संधू स्वागत करता हूं। कुछ लोग mahabharat को एक काल्पनिक कथा कहते हैं, लेकिन mahabharat काल से संबंधित शहरों व गांवों का अस्तित्व होने के अलावा धरती में से मिले अवशेष इस बात को प्रमाणित करते हैं कि mahabharat काल एक हकीकत था। दीमापुर में मौजूद हैं विशाल shatranj की गोटियां। mahabharat काल की विरासत आज भी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। Nagaland का एक शहर दीमापुर, जो कभी हिडिंबापुर के नाम से पहचाना जाता था, mahabharat काल में यहाँ हिडिंब राक्षस और उसकी बहन हिडिंबा रहा करते थे। यहीं पर हिडिंबा ने महाबली भीम से विवाह किया था। यहाँ रहने वाली डिमाशा जनजाति अपने आप को महाबली भीम की पत्नी का वंशज मानती है। यहाँ आज भी हिडिंबा का विशाल वाड़ा है। यहाँ राजवाड़ी में shatranj की ऊंची ऊंची गोटियां पड़ी हैं। इनमें से कुछ अब सही ढंग में संभाल ना होने के कारण खंडित हो चुकी हैं। यह मान्यता है कि इन shatranj की गोटियों से भीम और उसका पुत्र ghatotkach दोनों shatranj खेलते थे। भीम, हिडिंबा और उनका बेटा ghatotkach. mahabharat अनुसार वनवास काल में जब पांडवों को lakshagrih में षड्यंत्र के तहत जलाकर मारने की kaurav ओं ने साजिश की, तब वह एक सुरंग के जरिए बाहर निकलकर एक वन में चले गए। वहां हिडिंब राक्षस अपनी बहन हिडिंबा के साथ रहता था। एक दिन हिडिंब ने अपनी बहन हिडिंबा को वन में भोजन की तलाश करने के लिए भेजा। वन में हिडिंबा को महाबली भीम दिखा, जो सोए हुए अपने परिवार की रक्षा के लिए पहरा दे रहा था। राक्षसी हिडिंबा को भीम पसंद आ गया और वो उससे प्रेम करने लगी। इस कारण वो उन सबको जीवित छोड़कर वापस आ गई। लेकिन यह बात उसके भाई हिडिंब को पसंद नहीं आई। उसने पांडवों पर हमला कर दिया। इस लड़ाई में हिडिंब महाबली भीम के हाथों मारा गया। हिडिंब के मारे जाने के बाद pandav वहां से आगे जाने लगे तो हिडिंबा ने पांडवों की माता कुंती से प्रार्थना करते हुए कहा कि माता, मैंने आपके पुत्र भीम को अपने पति के रूप में स्वीकार किया है। आप लोग भी मुझे कृपया स्वीकार करें। यदि आप लोगों ने मुझे स्वीकार नहीं किया तो मैं इसी क्षण अपने प्राणों का त्याग कर दूंगी। उसके हृदय में भीम के प्रति प्रेम की भावना देखकर युधिष्ठिर ने कहा कि हिडिंबा, मैं तुम्हें अपना भाई सौंपता हूँ। यह केवल दिन में तुम्हारे साथ रहा करेगा और रात्रि को हम लोगों के साथ रहा करेगा। हिडिंबा इसके लिए तैयार हो गई और भीमसेन के साथ रहने लगी। एक साल बाद हिडिंबा ने पुत्र को जन्म दिया। बच्चे के सिर पर केश ना होने के कारण उसका नाम ghatotkach रखा गया। हिडिंबा ने अपने पुत्र को पांडवों के पास ले जाकर कहा कि यह आपके भाई की संतान है, अब यह आप लोगों की सेवा में रहेगा। इतना कहकर हिडिंबा वहां से चली गई।
माता कुंती ने कहा कि तुम मेरे वंश के सबसे बड़े पुत्र हो, समय आने पर तुम्हारी सेवा अवश्य ली जाएगी। ghatotkach ने कहा कि जब भी आप मुझे याद करेंगे मैं आप लोगों की सेवा में उपस्थित हो जाऊंगा। इसी ghatotkach ने mahabharat के युद्ध में पांडवों की ओर से लड़ते हुए वीर गति पाई थी। क्या आप जानते हैं कि महाबली भीम की पत्नी हिडिंबा के वंशज आज भी नागालैंड के दीमापुर में वास करते हैं? इतना ही नहीं, यहाँ पर आज भी shatranj की विशाल गोटियां पड़ी हैं, जिनसे कभी महाबली भीम व उनके पुत्र ghatotkach shatranj खेला करते थे। इन गोटियों को देखकर ही महाबली भीम व ghatotkach के बाहुबल का अंदाजा लगाया जा सकता है। मनाली में स्थापित है हिडिंबा देवी का मंदिर। हिडिंबा मूल रूप से नागालैंड की रहने वाली थी। पुत्र जन्म के बाद ghatotkach को पांडवों को सौंपकर वर्तमान हिमाचल प्रदेश के मनाली में आ गई। माना जाता है कि इसी स्थान पर उनको राक्षसी योनि से मुक्ति मिली और उनका देवी योनि में रूपांतरण हुआ था। मनाली में देवी हिडिंबा का एक मंदिर बना हुआ है जो कला की नज़र से बेहद दर्शनीय है। मंदिर के भीतर एक प्राकृतिक चट्टान है जिसे देवी का स्थान माना जाता है। इस चट्टान पर देवी के पैरों के निशान हैं। इस चट्टान को यहाँ पर ढूंग कहते हैं, इसलिए हिडिंबा देवी को ढूंगरी देवी भी कहा जाता है। इस चट्टान के ऊपर लकड़ी के मंदिर का निर्माण वर्ष 1553 में किया गया। तो दोस्तों, यह थी महाबली भीम व उनके पुत्र ghatotkach से संबंधित shatranj की विशाल गोटियों से जुड़ी जानकारी। ऐसी ही जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे। जुड़े रहिए D5 channel Hindi के साथ।